जे जे पए पहल अब तारा आप आप तिन जाप उचारा जे जे पए पहल अब तारा परमसनमान जो गुरू रूप गुरू खाल साथ संग जी वाहि गुरू जी का खाल साथ वाहि गुरू जी की पते आप सरबात संगतां बहुत बहुत बढ़ियां पागांबाले हो अम्रत के दाते तरम रख्यक सरबांसदानी साथ गुरू लोग प्रलोग दे महान बक्ष शांदे दाते सद्गुरू तंतन सद्गुरू शिरी गुरू गोविंद संग साहिम सचे पात्षा महराधी दे तैन सौ भुबन्ज में अवतार तार्न प्रकाश गुर्पर्व दे महान इना सुब अवसरां दे उत्ते समागमां दे वेच तत्थ सिरी हरमंदर जी पटना साहिम सद्गुरां दे अवतार तारन पावन प्रवित्रस्थान ते संगतां पिशले दिना तो बड़ी शर्दा पावना ते उत्षा दे नाल हाजरियां परके हजूर दे पावन दर्शन करके हजूर दे पावन चर्ना मिच अपना मस्तक नत मस्तक हो करके अते मान इच्छत दातां प्राप्त कर दे होए लोग प्रोग दियां बक्षशान दे महान बक्षशानू प्रापत करके सथ संग देविट जुड़ करके अपने मनुखा जीवन दियां कडियानू सफल कर रहे हो सथ संग जी तनसद गुरु शिरी गुरु गोविंद सिंग साहिव सचे पाथशा जी ने जो अपनी आत्म कथा आप लिखी है अपने पावन फुटर मुखार बिंतों आप उचारन कीती है जो मैं हेम कौंट साहिब जी दी पावन तरती ते मेरे सथ गुरु जी ने महान तब कीता और अकाल प्रखवाह गुरु प्रमेशर जी दे नाल जो बचन बलास मेरे सथ गुरु जी दे होए और किमे मात लोग ते आउन दे कार्ण बने ओ आप जी ने सथ गुरु जी दे अवतार तारन दी कथा दे प्रसांग कल दे दिवाना विच सर्वन कीते सन येस नूँ अगे जो कथा चल रही है मन बिरती नूँ अकागर करके सारिया संगता सथ गुरु जी दे अवतार तारन दी कथा आप सर्वन करो सथ गुरु जी ने अपने अवतार तारन दा मक्सद अपनी बानी विच स्री दस्म ग्रंथ साहिब स्री बचितर नाट ग्रंथ दे विच क्योंके संपूरन स्री दस्म ग्रंथ साहिब दी सारी बानी जाब साहिब जी तो लेके जफर नामा अस्फोकट क्वित्स बईया समेथ पर बिचितर नाट के एक हिस्सा है दसम दे स्रूपदा एसलिए सद्गरू डिदी ए आतम कथा है उस विच हजूर ने आप अपने मुखार में तोई बचन उचारन किते है याही काडत राहम जनमंग समझ लेहो सादू समनमंग तरम चलावन संतो बार्म दुष्ट समन को मूलो पारन इत्थूंता कथा हुई सी के सादेवतार तारंदा मुख मक्सद है जुल्मा दा नास करना जुल्म दी जड़नू पुटना तरमदी संसार विच रख्या करने है उना दी हर समय हथ देके रख्या कर देया उना नू बचाउना उना दी सहता करने और एस दे नाल नाल सद्गरू जी डो अकाल पुर खवाहि गरू जी नाल सद्गरू जी दे बचन बलास अकाल पुर्ख वाहिगरू प्रमेशर जी दे सनम खोए उस दा भी जिकर नाल नाल आ रहा है सद गुरू जी की कह रहे है के अकाल पुर्ख वाहिगरू जी ने जो बचन किते हन के संसार ते पहला भी अवतार आए पेज्याओनानू होर मक्सद लई सी पर उनाने संसार नू अपनी पूड़ा विच अपना नाम जपौण दे विच लाके अपनी पूड़ा दे विच उनानू अपने अधीन कर लेया अकाल पुर्ख वाहिगरू प्रमेशर नाल जोडन दी विजाए अपने नाल जोडन लगपए जिस करके असली मक्सद तो लंबे हो गए सो साथ संग जी आओ सुनो मन बिरतीनों अकागर करके सद्गुरा दे पावन अबतार गुरु पुर्बदी कथा साथ संग जी अबतार दार्थ विद्वाना ने बहुत सुन्दर कीता है अबतार अक्ती अबतारा तरती दे उत्ते मात लोक दे उत्ते डिड़े लोक जिन्नी लुकाई जन्ता प्राणी जिन्ने भी प्राणी मातर जिन्नी भी शरेणी है जदों ए बाउत वड़ियां मसीबतां ते दुखां विच फस्जन्दी है कोई इना जीवान दी रख्या नी करदा सहेता नी करदा फेर अरदासां करदे स्वास्वास बेंतियं करदे जोद्रियं करदे के वाहिगरू जी साधी रख्या करो परमेशर फेर उना जीवान दी रख्या करन वास्ते विपता दुखा तु बचाउन वास्ते अपने अवतारा नूं मात लोक ते पेजदा है दसम पिता जीदे भी बटन हान जब जब होता रिश्ट संसारा तब तब देह तरत अवतारा जदों जदों पाप तरती ते हुंदा जुल्म हुंदा जबर हुंदा दुराचार हुंदा ओदों प्रमेशर अवतार ता अर्दा मात लोक देखते एस करके तां सद्ग्रू डियत जिक्र कर रहे है अवतार शब्दी व्यक्या बहुत संखेब शब्दामित बड़ी पापूर्त विद्वाना ने कीती है कि जो संसार ते आके जीवान दी दुखां तो रख्या करे वो सनू अवतार के हा दंदा है जिन्ने जिन्ने भी कलंगी तर पाथशा महराज जी ए जिक्र कर रहे है के नौमे पाथशा जी तो बात दसम पता जीदा होना होया शिरी गुरू नानक देव जी दे आउन तो पहला जिन्ने भी अवतार एस संसार ते पहला हो निबडे जिन्ने भी अवतार आए आप आप तन जाप उचारा अपनी पूजा अपना नाम जे पाउन दाई लोकानू जाप दस्या सिया राम रादे क्रिशन ऐसा जाप उन्हाने उचारन करन दी आगया कीती के साड़ाई जाप करो साड़े नाम दाई जप करना करो अपो अपना जाप हमें देविचा करके उन्हाने उचारन दा सारे आनली विदी विदान बनाया आगया कीती है रब दोखी कोई ना बिदारा जेडे प्रभु दे दोखी सन प्रमेशर वाहिग्रु दे नाल ब्राभरत करन वाले, रबतों भी अपने आपने वड़ा खुआउन वाले जेडे लोग सान उन्हानू एस तरथी तो नास नी किता, उन्हान दा मकाबला नी किता, प्रभु प्रमेशर दे दोखियानू जो एस तर्ती तो उन्हादा नास करना सी, उन्हानू डण देना सी, एस तर्ती तो उन्हानू पासे करना सी, ओ करताब ते नाने ना किता, प्रभु दे दोखियानू, एस लुकाई नू प्रभु दे दोखियानू तो बचाउन वास्ते किसे दी सहता नहीं किती है। तर्म कर्म को रहो ना डारा जेडे कर्म तर्म दे तर्म वाले कर्म तर्म दे सूलान सार जीवन चलोणा तर्म दे सूलान सार अपने जीवननू चलोणदया लोकानू तर्म दे सूलान दे विच परविर्त करना ओडेडे तर्म दे शुव कर्म सन उना दे उत्ते था किसे नुँ तोर्णवास्ते, तोर्णवास्ते अग्याई नि दिती, प्रेष ना नि दिती और किसे नु तर्मदे रस्ते थी नहीं तोर्या नहीं चलाया जे जे गौस अंबिया पहे दिन्ने भी गौस, मुसलिमान फकीरां दा एक खास दर्जा है जो दुनिया दियां फर्याद सुनके, परार्थना सुनके, उना दियों कहलो अर्दास सुनके, उना दि काम नाम पूरी करन दी जिद विच शक्ती है, इच्छा पूरी करन दी जिद विच ताकत है, भरकत है, करामात है, जो दुनिया दियां फर्यादानों सुनके, उना दि फ प्राइन अपनी अवस्थानू कर लेंदे है ता अपने स्रीर दे अंगानू जोदे जोदे करन दी भी उना विचे शक्ती हुंदी है वखरे वखरे अंग करके लोकानू वखादन दे हन ता इत्थे जिकर कीता है जिड़े के ने इन्या शक्तियां वड़े गौंस फकीर भी होए अंभिया दुनिया दे अंदर अंबरतों पैगंबर प्रमात्मा दा पैगाम ल्याउन वाले जिन आनू पगंबर के हा जन्दा है जिनने वी ये संसारत होए गौंस फकीर अते पगंबर आदक मैं मैं करत जवत ते गए मैं मैं करदे होए अपनी पूझा विच लाके अपनी नळ जोडन वेची दुनिया तो मैं मैं दा शकार हो करके दुनिया तो तुर गए जो गड़ा अकाल पुर्ख वाहि गुरू प्रमेशर है सारें तो ओस दी आप भी पहचान ना किती आप भी उदी प्राप्ती ना कर सके तुर भी आप भी पहचान ना किती पहचान की आप भी दर्शन ना किते ओस दे चर्नमच प्रेमा पकती दे प्राइन हो के जेड़े तर्म दे कर्म सानू ना अनुबी जो कर्ण वाले सान तर्मदा मतलव है तर्मदे ओ कर्म तर्मदी साधार्ण व्यक्या है जीवन दी ओ उच्ची सुच्ची महान कालना कालदया कालदया तर्मदे मार्गते चलके जिस द्वारा परम पिता वाहिगरू प्रमेशर नाल जुड़िया जावे उनु तर्मदी मर्यादा के हा जंदा है बहुत व्याक्या है तर्म शबदी पर उना ने बहुत ही सुनी व्याक्या किती कहने तर्म किसनु कहा जन्दा जेडिया रूहा प्रमात्मा नालों वाहिगरू नालों टुट चुकियां उना टुटिया रूहा नू द्वारा प्रमात्मा नालों वाहिगरू प्रमेशर नाल ज बचन कीता, सर्ब तरम, स्रेष्ट तरम, हरको नाम जाप निर्मल करम, शुब करम करने ते नाम जपना एही तरम कुर सिखांदा, और एस तरमनु अपना के एस तरम ते चल के वाहिगरु दे नाल जुड़िया जन्दा उदी प्रापती, ओस देविच पेता प्रापत हुंदी ताज सब पर्म, तज हो पर्म, तज हो पार ब्रहम, कोहो नानक अटले हो तरम, सारे परमा दा तिया करके प्रमेशर दे नाम दा पजन करना, एही पाई असली तरम है, गुर सिखानु किर्ट करनी नाम जपना वन्द चकना, ए गुर सिखी दा बड़ा सुनेरी तरम दे महान सदांत मेरे सद गुरु जी ने, तन शिरी गुरु नानक देव जी ने बक्षिश कीते हैं, एस करके तरम दे मारग नू, ओ थोड़ा जना थोड़ा जिन्ना वी, रंचक जिन्ना भी, उनाने जाने आनी, ते आनी दिता ना उसली प्रापती कीती, अवरन की आसा गश नाही, होरां दे ते आस रखन नाल, कोज भी जीवन मिच मार रखेंदे मनुखा ते आस रखन नाल, मानू की टेक, बिर्थी सब जान, देवन को एक पगवान, मनुखा दे ते होरां दे ते आस रखन दे नाल, प्रुशा रखन दे नाल, कोज नी प्रापत होएगा, एक आस ता रो आस टेक लाओ, उदी जदों टेक रखोंगे, तांप आई सारा कोजी जीवन विच प्राप्त हो जाएगा, एक उत्ते ही, एक वाहि गुरू दे उत्ते ही, प्रोसा विश्वाश रखना है, होरा मनुखां दी टेक लेंड देनाल, होरा मनुखां देते आस लाओन देनाल, कोजी भी प्राप्त नी हंदा, ढिवन वेच उप्रत नाम हंदा, सुख नी उत्त पत हुंदे, सुख नी पैदा हुंदे, और सिखो उसे वाहि गुरू देते अपना आस्प्रोसा रखना करो विश्वाश रखो कोई पढ़त कुरान को कोई पढ़त पुरान कोई अठारा पुराना दा पाथ ते उना अनु विचारदा है काल ना सकत बिचार कै काल जेडाना मौत दा दुख ओस्तों कोई भी नी बिचा सकेगा रख्या नी करेगा केवल पढ़नाल कुझ नी हुना पढ़नाल कुझ भी नी प्राप्त हुना अमली रूप दे विचे कमाई करनी पेंदी है फोक्ट तर्म ने दाना अन्तनू डेडे दखावे दे तर्म दे कर्म कीते है ना दखावे लिए दुनिया मिच तर्मी बन वास्ते के लोक वेख के कहने बहुत वड़ा तर्मी है यो मन मिच कप्ट राके दखावे दे तर्म दे डिड़े कर्म करके लोकानों दखावना मगर लोना एत अप आई आंतनू कीते हैं फोक्ट सारे निस्फल चले जांदे जाओ पई कई कोट मिल पढ़ तक पकुराना यो इसलाम तर्म दे अनियाई क्रोणा दी गिंती दे विच कुरान दा पाठ कर दे पढ़ दे आई पाचत के ते पुरान अजान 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 ता दे अधीन होके बहुत लोग पुराना नू भी विचार दे हैं अठारा नू अंत काल कोई काम न आवा पर जे अमन ने कीता जो केहा ना ता अर्मक ग्रंथां दे विच ओस उनसार कमाई ने कीती न ओस उनसार अपना जीवन नी बढ़ाया ता अंतनू काल तो मौत दे दुखतों कोई बिचा नी सकेगा रख्या नी करेगा जमातों दाव काल काहू ना बचावा मौत दे दातों जमा दे दातों कोई बिचा के रख्या नी कर सकदा क्यों न जपो तांको तुम पाई ने पाई क्यों नी ए प्रावो गुर सिखो गुरु दे दर दे पाई प्रेमियों प्रमेशर दे प्रेमियों ओस वाहिगरू दे नाम दा क्यों नहीं जप कर दे सिमर्न करना तो बहुत कठन है रसना नाल मूल मंतर वाहिगरू दा जप कर देया जहां गुर्बानी पढ़ देया कोई जोर नहीं लगदा तामार अजी ने जप शब्द बरतेया के क्यों नहीं पाई ओस वाहिगरू दा रसना द्वारा नाम जप दे जो अंत दा समाज दू आएगा ओ नाम ही तो अड़ी रख्या करेगा जेडे दखावे दे तर्म करके वखोने हैं ये ता पाई होर पर्म देविच आवा गवन दे चक्कर देविच पाउन वाले जानना करो क्योंके बंदा असलियत नूँ जदों लखा के दखावा कोई होर करदा फिर वाहिगरू दी क्रोपी नूँ वी सहेडदा फिर होर जमन मरन दा इड़िडा पर्म चकर पेंदा है इन ते सर्त न कोई कर्मा दखावे दे तर्म दे कर्म करनल कोई काम नहीं सौरदा ना है सलोक विच उगर गया जैसे खोटा टभूआ नदर स्राफ़ा आया इथे भी पखंड दा पाज उगण तो दुनिया विच अपमानत हुंदा वाहिगरू दी दरगातों भी तके पेंदे हन एहे कार्ण प्रभ हमें बनायो एस करके को कार्ज नहीं सौरदा लोक पर लोक दा एस वास्ते केंदे वाहिगरू ने सनु आग्या दे के सनु मात लोक दे उत्ते खालसा पंथ सजण वास्ते पेड़ना कीता है सजाया है पेद पाक एहे लोक पठायो एस मात लोक दे विच्च सारे तरह अपने शुरूप दा ज्यान पेत ताद पर्ज सारा दस के जा वाहिगरू दी प्राप्ती दे जो असली सादन हन उना दा ग्यान दे करके सनु पे डिया है मात लोक दे उत्ते जो तन कहा सो सबन उचाराओं भारा केंदे अंदर बढ़के मंतर नी दे आंगे कना मना कुर तू मेरा चेला मैं तेरा गुर सारे संसार विच्च प्रतक रूप दे विच्च दे द्रिष्टी गोचर वी सारे आंदे त्यान हित वी जो वाहिगरू ने कहा सारे आनु खोल के दसांगे उचारांगे अपनी रसनातों देंब बेंब केशन ना कराओं देंब हुंदा पखंड बेंब हुंदा चूठ चूठे पखंड दे दखावे जां कप्ट आद करना है नैक थोड़ा जिन्ना रती जिन्ना भी कोई दखावा करके नी धुनिया नू पखंड दे चूठे दखावे करांगे उरसावल शांद ना जटा मूंड तारां सेर्द उत्य लोकां तो पूझा करोण वास्ते जटा नी बणावांगे बोड़ दे दुद नू लाला के जटा बदा आलनियां के वड़ा साद हुआ है यह हो जा सेर्द उत्य जटा नी बदा आवांगे नाई अपने सिखानू आगया दे आंगे के जटा बणाओ कान पाड के मुंदरामी नी पुआमांगे गोर्ख दी तरा जपो तास नामं मारा केंदे साधी ता सिदी साधी सुपाष्ट रहनी है के गुर्शिक्खो तेस वाहिगरू दा नाम जपो सरा सर्ब कामं काल जोग विच होर साधन नी तो आडे तो हो सकना बड़े कठन साधन हन एस करके वाहिगरू प्रमेशर दा नाम जपो जिस करके सारे कार दी तो आडे लोग पर लोग दे साधन गे पूरे होन गे अन्णा नैनंग में चाऊं बड़ा ते अन्नी बणके साधू बणके अक्खा मीच के बैठना रीट दी हड़ी सिद्धी करके दुनिया का ए बड़ा बड़ा साधक है यहोजे पखंड दियां गलां करके अख्थां बंध करके बेठन वाले दुनियानू दखोण वाले ऐसे खंड वाले प्रपंच ए नी करन देांगे ना इपखंड दा दखावंगे दुनिया वे चे ना को कर्मकमाउ ठोटे कर्म वी नी दुनियानू करन वास्ते कदे आजया देांगे ये भी बचन कीता है जिमें लोग केंदे यह ना नास तक आज अग मिठा अगला किन डिठा केंदे आज आगी मठास पूर्ब कहा मिठे दा पर या खाओ पियो ते दुनिया दे सारे सुख लओ अगला किने वेखेया अहमी गला बढ़ाया पर मारा केंदे प्रमेशर तू बे मुख करन वाले जड़े खोटे कुकर्म है ना उना नू भी कमाउन दी आग्या नी दे आंगे ना ही कमामांगे ना ही आग्या दे आंगे सिखानू ना पेखी कहां केवल वास तारन वाला पेखी नी कहांवांगे पेख दा सितकार था जे करनी है जे रहत है फिर बहुत वड़ा सुनमान है मारा केंदे जेडे तानुते केवल पूड़ा वास्ते लवास बना के सादू बन के दखाउंदे है ते प्राब जान काश कहना बिचार है समझले हो सब जानमान माही पखंड करके दखोन विच प्रमेशर निम प्राबत हुंदा ना उदी प्रसन तई मिल दिया जे जे कर्म करत देंब दखाही देडे प्खंड वाले कर्म करके लोकानु दखावा कर दे या दखाउंदे या तिन पर लोग नमो गत ना ही वाहि गुरूदी दरगा विच पर लोग मेश उनादी मुक्ती नी होएगी नरका मेश पैन गे जीवत चलत जागत के काज्या बधार्थ अकठे करनदेक आर्ज पूरे करलवेगा सवाग देखकर पूजत राजा रवास देखे राडे लोग भी पूटं लगजन देया दखावा दुनिया वेख दीया बारला दखावा जिनना ज्यादा कोई करके दखाद दन्द उनें मगर लगजन देया पर मारकन थे रादे भी पूटन लगजन देया कई वरी पेखनू बेख Ke मगर लगजन देहन रादे लोक भी पूडा कर लगजन देया स्वांग न मैं पर मेशर नहीं पर दखावयाम जो स्वांगह मेच वाहिग्रू पर मेशर स्वांग की चोर ने सादू दा बाना पालेया एस तरह सादू बनके दखाया यहोजा स्वांग राच लेया यहोजे डिड़े स्वांग बना ले इना विच कोई प्रमेशर नी प्रापत हुंदा भोज फिर ऐ सब ही को काही भाई जिते मर जी खोड़ खोड़ के वेखलो हार थातों जिते किते भी अपनों मान कर मोजे आना जिना ने अपने माननू अपने हत्थां विच अपने वासविच गुरू दे हुकम विच कर लेया है भार ब्राम को तिनी पशाना मान वा सावनान का जे पूर्ण किर्पा होए मन तां वसविच अओंदा जे पूरी किर्पा हो जाए मन वसविच नी आओंदा परसाद संगजी किर्पा तां हुंदी है जे गुरु र'll हुकमन नी है आज्या मन नल किर्पा हुंदी है फिर मन भी वसविचा आज़न mentorship फिर मन मगर नी लाके तोर सकता केश कटाओना अजे मैं केश नी रखने मेरा मन चोँदा मैँ मन दे उनसार सात संग जी हुआ आई कथ न है मन दे मगर न चलिये मन दे मते अनेक का जी मुल्ना मर गए जिनने भी ए संसार दितते वड्ये तो वड्ये जो भी हो यह जिनाने मन दे हाथ आपणा मन अपनी किर्या केलो अपना जीवन देदता ओ मनुखा जीवन गवा के तुर गए पाई मन दे अखे नी लगना गुरू दे अखे लगना मन की मत त्यागो हरजन मन दी मत नू हे प्यारया त्याग दे एस नू दूर कर दे एस करके मा रखेंदे पाई अपने मननू गुरू दे हुकम विच अपने मननू गुरू दे हुकम रूप हत्थां विच लेके आउना जिनाने लेंदा है पारबराम को तिनी पशाना वाहिं गुरू प्रमेशर जो ब्यापक है पापा पुन्ना तो परे है ओस दी पैचान ओस दी ग्यात तिना नूँ प्राप्त होई ए दोहरा पेख दखाये जगत को नने लबास बडाबना के दुनिया नूँ दखाया पूढा दी खातर लोग नको बसकीन लोगा नूँ भी बसविच कर लेया दी इन कर लेया मगर लालेया अंत काल काती कटेयो अंत दे समय जओ जदों काल दी तलवारो नानू कट दैगी शरीर नालों वक कर दैगी वास नर्क मोलीन फिर की होएगा जीव आतमानू वसा नर्का विच लेना पवेगा नर्का विच जाके पवेगा पखंड करना बड़ा सुखा पर पखंड दा फळपो गेणा जदों पेंदा होदों पता लगदा है ऊड़े लोका नू मुद के पाव अपने दीन मगर लाके लोका न तानमाल दालत लोट दे आ ते बहुत है सोख पौंदे है के असी बड़े हशार चलाक चतर है के दुनिया नू देन दे हाडे असी लोट लेया किसे नू पताई नी लगण दता नासा मून करे पर नामं नासा बंद करके नमशकारां करनिया एहुड़ा दखावा करना के प्राणा नू असी वास्विच कीता हुया है दखावे दे तर्म है मारा केंदे कोड़ी दिननी भी इना दी कीमत नी कोड़ी दिनना भी इना दा कम नी आउना इना ने दोगट तर्म जते जग करही दिनने दखावे दे तर्म दखावे दे तर्मियां बाड़े लवास पांके दुनिया कर दी है नर्क कुंड पीतर ते पर ही नर्कां दे कुंड विच डाके पेंदे आओ लोग सड़ दे नर्कां दी अगनी वेच आथ हलाए सुर्ग ना जाहू आथ हलाके दखोन वाले जा हाथ हलाके कहना साड़ा बचन चुटकी विच्ची असी तनू स्वर्ग पेड़ देंगे यो केंदे स्वर्गां विच नी साठखन विच नी दाया दंदा जो मन जीत सका नहीं काहू जिने मंदियां ब्रयायानु नी न जित्या वाशनामानु नी मारया जगवेच तब बाच दोहरा ओ भाई साठखन विच नी दासकेगा पापां तोजने मुक्ती नी प्राप्त किती जन्त वाशना व्यक्री सर्व खाए यक संत बाचे जिना सठ हिते वाशना नूब गे अडिने दुनिया खालाई एक प्रभू दे संत नाम जपन वाले बचे जिना अधा वाहिग्रू दे नाम नाली हेता है योँ पाई उना अंधी रख्या मारे कर दे है हुन अगे काब बार एता अन गुरू गोवन सिंग साब जी पिछे अकाल पुरुख जी नाल बचन बलास होए है इत्थे हुन सत गुरू डी अपने वल्लो ए दो रावचार दे के असी अपने पिता वाहिग्रू अकाल पुरुख गे बाचे बेनती किती है जो ने जप्रभ मोसो कहा जो मेरे वाहिग्रू ने सानू के आग्या किती है जो कह हाँ जगमाह जो ही संसार विच आके केहा है दस्या है दसम्दी बाणी विच अपनी आत्म कथा द्वारा भी कह दिता प्रताख जो ते प्रभ का उत्याए है एड़े सुर्थ द्वारा वाहिग्रू दा सिम्रन करनगे ते आउनगे अंत सुर्ग को जाहे जो ता पाई अंतनू साच खंड दे विच चले जानगे बैकुंठ पुरी विच उन्हानु वासा मिलेगा उन्हा उत्ते ता ऐसी किरपा होगे ते सुर्गदार तो साच खंड लगेगा दोहरा हर हर जन दू एक है नाम जपन वाले परमेशर दा नाम ते आउन वाले अंदी वस्ता हरी दा जान ते हरी परमेशर दोन्नो एक रूप हुंदे है हर का सेवक सोहर जेहा पेदन जानो मानस देहा बैब बचार कशना है उना दे विच ते परमेशर दे विच कोई दवैत दी विचार नी हो सकदी कोई उना विच बेब नाम फर्क नी है पेद नी है मार अजखें दे जालते उपज तरांग जे ओ जाल ही बिखा समाहे हवादी उपादी करके जेदो हवादी उपादी शात हो जन्दी है तो ही भुल-ुले उपजबदे जिननों केहा जन्दा है जैसे जलते उपजबदा उपजए बिंसै नीत जग रचना तैसे रची को नानुक सुन मीत ओ फिर पानी दा रूपी बन जन दे है शरीरां दी अपाती करके वेखननू ता वखरे परतीत हुन दे है स्वासां दी पाउन है पर जदो शरीर दी प्रारब्द समापत हो जन दी है ओ दो वाहिगरू विच्ची जाके एकमिक हो जन दे हैं जैसे जू जल मैं जल आए खटानना ते जो ती संग जोथ समानना एसे तरह स्रीर करके वी पाई स्रीर ओना दा जेड़ा दखाई दन दा वेखननू पर अरब्द जू है पार अंद्रों वाहिगरू नालेक में को होए होए हन ओ से दा रूप हान जो पाई जे जे बाद करत हंकारा जेड़ पाई हंकार करके बाद चगडे पाउंदे आ वाहिगरू तो बेमुख करते आ लोकानू जिंते पिन रहत करता रा पैमी बेर्थ दी चर्चा करी डानी अपना मत वड़ा करी डाना दूजयानू नीवा दखाउना जे अपनी पूड़ा करोण ले अपने आपनू चंगा सिद करी डाना दुनिया विच दूजयनू नीवा दखाई डाना यहोँ जेडेडे बाद चगडे कर दे आ बाद व्यर्थ दी बाद चर्चा कर दे अमार अकेंद ना तो वाहिगरू ता वाक्खी रेंदा उनी प्राप्त कर दे बेद कतेब बेकार नहीं हर नाहीं चारे बेद कतेब इसलाम तर्मदियां चारे कताबां कहलो केवल जे मनोखई ना नू साधन करके ना दे उन सार नीन मर अरकेंदे अपना जीवन बढ़ोंदा ता हरी प्रमेशर नी प्राप्त होएगा कदा चितवी जान ले हो हर जान मान माही ए जान प्यारे हो वाहिगरू दे सेव को मन विच जान लो एस सदातनू आख मूद को लेंब दिखावे अंधर की पद भी कहपावे अगले जान विच अन्य अधी पद भी मिलेगी अन्य बढ़ के पैदा होएगा ए पाप लगेगा एस सजा ए सजा मिलेगी ओस नू जे कोई ऐसा दखावा मारा केन ने करके दुनिया नू लोटदा है आँख मीच माग सूज न जाई अखां बंद करके तुरिये ता रस्ते दा नी पता लगदा के रस्ता किदर नू जांदा बंदा पढ़क जांदा अखां बंद करके ता अपनी मंजल नी प्राब्त हुंदी रस्ते ते तो नू वाला पढ़क जांदा है जे पर तक भी अख्छाँ बंद कर लवे टाहि अनंत मिला केम पाई अनंत सुरूपद झिदा अन्त नहीं कोई पा सकदा ओके में मिलेगा पाई केवल अख्छाँ बंद कर नाड गई बिस्तार कह लओ कोई कह तो ताके इस बिस्तार नूं कोई कह के दा सकदा है जो असी दस्या है समझत बाक ठक तो एरह है वाहिगरू दे सदात नू ओस दे पारावार नू ओस दे सरूप नू समझनाता बड़ा कठन है केंदे एस बात विचार नू ता जे कोई कभे मैं प्रमातमा दा ओड़क वेख लमांगा ठक जाएगा ठक के रह जाएगा रस्ते विच्ची वाहिगरू प्रमेशर दा कोई अंत नी पा सकदा ओस दे काउथ का दा वी उदा भी रसनाता रह कई जाओ कोटा प्रोडा इंदे मानना दे कोई मनो कहिनना शक्ती शाली भी होवे बन जानो दिया तद प्रगंत ते प्रमेशर दी मैं मानू गिन दे आओदा जा सो चार दे तावी उदी रसना दा सीमत देरा रह जाएगा प्रमेशर दे गुन गौँ दे आओदी यां सिफतां कर दा उदा आंत नी पा सकदा अड़ी वड़ी ओस दी मैं माते महानता है दोह राजब आए श्राब को पयो जोदों प्रभु दी आग्या होई सानु होक्म होया जनमत राजब आए पात लोग ते असी अवतार ता रहा कल दे देन सिरी पटना साहिव तक त आब मैं कथा संचेब ते संखेब रूप मिच अपने अवतार दी जो कथा है हुन सत्गुरु जी कहन दे सब हुन कहत सुनाए आरे अनु कह के सर्मन करमाँ दे हाँ एत सिरी बचित्रनाटक गरंथे ए बचित्रनाटक गरंथे सत्गुरु अधी बानी दा आग्या काल जग परवेश करना आल परख वाहि गरुदी आग्या जो है इस विच संसार विच परवेश हून दा सारा बिरतांत दसया है लाम खस्तमों ते आये शेमा अधे आये सम्पूर्ण होया है मास्त सोब मास्त अफजू ए समाबतंग अस्तू समाबतंग इस मापत सुम्पूर्ण होवे ते शुबदार्था है मंगल होवे तान गुरु गोविंग सिंग साब जी अपने अवतार दी कथा दा हुन संखेब तेन दोरयां विच तेन चौपईयां विच उटारन कर दे चौपई मुरपे ते पूर्ब कियास पयाना अपने संखतां दे बेंती करनतों जदों तान गुरु ते एक बहादर साब जी सिरी अनंद पुर्शाब तो पूर्ब दी तर्फ नू आये है इदर नू पटना साब दालाका ए पूर्ब दिशा कही जन दी है कल ग्यानी चर्ण जी संग जी जिकर कारे से न माहांपुर्ख बडे महान फकीर साइं पीखनशा कुड़ हाम वाले यांदा ए पूर्ब बालनू ना ने नमाज अदा किती सजदा किता ए पूर्ब दी तर्ती है सो पूर्ब बालनू जाड़े साड़े पिता जी ने जदों प्यानना किता सिरी अनंद प्रशाब तो चले सचे पात्षाव पात पात के तीर्थ नाना तना तरां दे तीर्थां ते अपने चर्ण पाए संगतानू परम्प वित्र उपदेश दित्ता आप भी शनान संगतानू भी शनान करवाए जब ही जात तर्बेनी पाए तीर्थ ताप वित्र है जे तीर्थ दे उत्ते पूरा गुरू जा वाही गुरू परमेशर दिया प्यारियां रूहां आके चर्ण पाउं दिया सद्गुरु जी कहिंदे है जितने तीर्थ देवी था पे सब तितने लोचे तूर सादू कीताई ओ भी लोच देया के पूरे सत्गुरु दी चर्ण तूर सनू मिड़े तीर्थ था उत्ते चर्ण पौन वास्ते लुकाईनू सिद्धे रस्ते पौन वास्ते मेरे सद्गोराने चर्ण पाए ठाथा सद्गुरू मारा जीने पवित्र चर्ण पाए कुर्षितर पहुआ इना सारियां ठामां देटी तरह तरह सद्गुरू मारा जीने सारे तीर था ते गित्थे दुनिया आके शिनान कर दी सी न इदा पावे equilibrium लालो अठार तीर थां ते वक वक तीर थां ते लोग जिते आके नौदेया शनान कर देया उना तीर थां ते सद्गुरू जी पदारेया जब ही जात तरबेनी पहे जो चल दे चल दे तरबेनी जिते गंगा जमना सुरस्ती दा संगम तिन्ने जिथे जुड़दियां आपस दे विच प्रयाग नाम जुड़न दा हुंदा दो नदियां दो नाले जिथे जुड़दियां प्रयाग शब्द केहा जन्दा गरंथां विच यहुँ पाई जिन्हों प्रियाग राज तीर्थ केहा जन्दा तीर्थां दा जो राजा जिन्हों अज़ अलाहबाद दे नाम ना लोक बलाउं दे है जदों कल की तनगुरु ते एक भातर साब जी तरबेनी दे संगम प्राज राज तीर्थ ते पहुंचेया तोड बंदा नू दान दितता दान करजया देन गुजारे नाम जपया पगती किती साथ संग जी एक दिन सत्गुरुत अन्गुरुत एक भातर साब जी दे माता माता नान की जी ने बेनती किती पुत्र सत्गुरु जी तो अड़ी पंताली वरे दी वरेस हो गई 32 साल हो गई तो अड़ा अनंदकार जी शादी होया नू तो अड़े पिता गुरु हर गोविन साब जी दे बचन साम के तुम अपने पोत्रे दे अपनी आखानल दर्शन करेंगी मारा दर्शन नहीं हो रहे है कदों दर्शन कराऊंगे तन्गुरु ते एक भादर साब जी कहन लगे माता जी जदो सत्गुरा नू पावेगा ओ दो ही किर्पा हो नहीं है इन्नी रजा विचरन वाले ते आग वैराग जीना विच्चों पैदा होया मेरे सत्गुरा मिच्चों ओ सत्गुरु तन्गुरु ते एक भादर साब माता जी ने फेर बेंती किती मारा केंदे चंगा माता जी तन्शिरी गुरु ग्रन साब दीदा पाई बन्नो वाले स्रूपदा सवारा मार अरपाल की विच्च नाल रख देशन मार अरकें दे अखंड पाठ कराओ पच्ची सेख लाके अखंड पाठ वड़ी सेख संगत गुर्द्वारा प्राग राद तीर थुते लाह बाद विट शे महिन्ने सत गुरु जी उत्थे मातामा नाल माता गुजर कौर जी नाल और अपने माता नान की जी दे नाल गुरसिक्हा दे नाल रहे हन पांज पाठी लाए शिरी गुरु गुरंण साब जी दे अखंड पाठी पाई मतीदास जी, पाई सतीराम जी, पाई देल्ला जी पाई गुर्दिता जी बाबा बुड़ा जी दी शेमी बास विच्चूं शेमी थाँ ते और पाई सती राम जी भी अठमे पाथशा जी दे सिखसान पाँज सिखानू लाके पाँज जबदी साथ पाँज तू उभाले जिनानू मूल मंतर दा जाप नाल करंदी आ गया पाँज पहरे दार वाही गुरू मंतर दा जाप करणवाले निघराणी रकनवाले पाँज लांगरी सिख पच्ची सिखानू लाके पूरी मरजादा उन्द सारह अखंड पाट साब कर वाया सारा खंड पाठ एक चौंकडे बैट के तन गुरु तेग भादर साथ जी ने ते मतामा ने आप सर्वन किता संपूरन था होई पोग पाए गए लंगर वरताय लोड वंदा नू दान दिता ए पुन्दा कर्म किता सत्गुरु जी ने पहला खंड पाठ साप प्रियाग राज लाहवादी तरती ते गुर्द्वारा वड़ी सिक संगत साहिविखे सत्गुरु जी ने करवाया है तही प्रकास हमारा पयो उत्थे माता गुजर कौर्दी दी कोख विच साधा प्रकाश होया आसी परगट होया आये उत्थे मात लोग ते पतना सहर विखा पवलयो शताना सो तेई भिक्रमी सम्मत सोला सो पेंठ भी जा सोला सो श्याथ जूलियन कलंडर मतावक सोला सो सताथ गैगोरियन कलंडर मतावक देन आयतवार पोसुदी सत्मीनू पतना शहर जो है बड़ा प्रसित संसार विच जेडा समने तक साव दीदे दर्शन हो रहे है जिते मुखरू विच तन शरी गुरू गरंद साव दीदा सचे पात्षा दीदा प्रकाश है अग्गे आद सुरू पते दसंदे सुरू प्रकाश हैं एस अस्थान ते मदर देश हम को ले आए अबतार तो बाद जो साथ अठवरे दी साल दी उमर होई मदर नाम साथ संग जी पंजाब दा है पंजाब दी तर्ती ते मामा किरपाल चंद जी सानू माता गुजर कौर जी दे समेथ सारा परवार पिता सत्गुरू दे पास लेके आए अनन्द वस्ताविच दाई मातामा ने बड़े दुलार प्यार सानू देना किते बहुत तरांदे दिन्नी अनक पांथ तनरच्शा भालक वस्ताविच साढ़े सरीर थी हर तरां करके रख्या कीती हर तरांदी संगाल किती है दिनी पात पात की सिशा एसे तरह गुर्मत दी दुनियां दी हैं विद्यामा दे ग्यान दी सिख्यावी विद्वाना द्वारा तरह तरह करके द्वाउना कीती है और आप तनगुरुत एक बहदर साब जी यते मातामा ने गुर्मत दी सिख्या दा ग्यान वी करवाया पूरा हर तरह करके जब हम तर्म कर्म मो आए जदो असी नौ साल दी उमर दे विच तर्म दे कारजा मिच आके प्रविर्त होए गुर्ता गदी दे तक्स तुत्ते बैठन दी आग्या होई देव लूक तर्म कम पिता सिदा आए जिन्दू तर्मनी रखेया वास ते तंगरुत एग बहादर सावदी दिल्ली विखे चांदनी चौंक दी तर्थी ते सतारां सो बती विकरमीनू तंगरुत एग बहादर सावदी ने महान शहाद दे दी सीस गंड साहिब दिली विखे तिलक डन्यूं ब्राखा प्रवताका कीनों बड़ो कलू मैं साका साध नहेत इती जिन करी सीस दिया पर सीन आउट नी ठीक कर फोर दली सर प्रपर किया प्यान तेग बहादर सी करिया करी ना किन हुआन ऐसे गुरूत एक बहादर साव जी सचे पात्षात अरमदी खातर अपनी शहादत अपनी कुर्बानी दे के सट खंड नू चले गए इत्थों तक सत गुरू जी दे एपाबन पुवित्र अवतार दी कथा संपूरन होई है एक स्री बचितर नाटक गरंथे बचितर नाटक एक हिस्सा है दसम गरंथ दा एस बचितर नाट गरंथा अदे आये इती होया पूरा होया संपूरन नाम सब्त मोत्य आये एस अत्मा अदे आये है प्रसंग है समापत मस्त सुब मस्त एस संपूरन होंदा है मस्त तो पाव, अस्त पाव संपूर्ण हो रहा है शुबद पाव एस कथानू सुन वाले, विचारन वाले उनानू पाई कल्यान दी दात प्रापत होवे उनान्दा मंगल होवे, उनानू खुशियां मिलन उनानु अनंद दी प्रापती होवे एस कथा दे विच्चों एसाथ संगजी एस तरह इदा समापतं अस्तू समापतं समापत अस्त सुभम अस्त एस तरह पादबंदी नू जोड के एस तरह एस दे अर्थ बंदे हन पाई ए गुरू की महान आतम कथा मेरे सत गुरू दी एस नू सुन के सारियां खुशियां भी सारे अनंद भी और कल्यान मुक्ती भी जीवन विच प्रापत हुं दी है समागे जान दी अग्यानी दंदा गुर संगत जी तक सिरी हर मंदर जी पटना साहिब इखे दंद में टक्सार दे बार में मुखी सठखन वासी महापुर्क संथ ग्यानी गुरू बच्चन सिंग जी खाल सा पिंडरां बाले हर साल एस गुरू पुरू दे उत्ते आके अचे चाता औरते हाजरियां परेया कर दे और एस सद्गुरू जी दे अवतार तारंदी कथा संगता नू सुनाया कर दे और एसे तरह उननी सो सताथ विच जदों तिन सो साला पहला प्रकाश गुरू पुरू बच्चन सिंग जगत ने पहली बारे थे मनाई ओदों महापुरुखा ने बहुत वड़ा जोगदान पाया सी जथे बंदी दम्दमी टक्साल बल्लों और दम्दमी टक्साल दे तेर में मुखी महापुरुख सट्खन वासी संत ग्यानी करतार संगी खालसा जिनूं भी ओदों दम्दमी टक्सार दे मुखी दा सिरोपाओ ए बक्ष तक साब जीते महापुर्ख अपने हस्त कमला नाड आप उन्हाने बक्षिश किती जथे बंदी दा मुखी एसे तक साब सत गुरांदी हजूरी विच था प्यासी एड़ी वड़ी बक्षिश महापुर्खा ने कीती और सत पुर्शंते ए बक्षिश होई ओ महापुर्ख भी हर साल हाजरी पर दे रहे फिर दम्दमी टक्सार दे चौद में मुखी अमर शहीद पंथ रतन महापुर्ख संत ग्यानी जर्नेल संग दी खाल सा पिंड़ांवाले वी ओ भी एस पावन गुर्पुर्वांदे टे हाजरी अंपर दे रहे उना दियां कैस्टा मिच भी एक अथा इत्थों दी परी हुई संगता सुन दिया हन सो महापुर्ख वी एस गुर्पुर्वते हाजरियं पर दे रहे दम्दमी टक्साल दे पंदर में मुखी वैराग त्याग दी मूर्त महापुर्ख संथ बाबा ठाकुर संग जी खालसा जी वी इना गुर्पुर्वते हाजरियं पर दे रहे हन दमदमी टकसाल दा एस तक साब देनाल और जो कलगी तर ने थे मरजादा स्थाब्त किती है ओ सिन्ना मसिन्ना दमदमी टकसाल जथे बंदी ने उसे तरा सुबाल के पंथ वे चगे जारी रख्या हुया है ए महान बक्षशा इत्व एस जथे बंदी नू प्राप्त हुया उसे प्रेम नू मुख रख देया आप संगतां दे दर्शन होए मैं उचेचे तोर ते तक स्री हरमंदर जी पटना साब दी दे जथे दा सिंग साभ ग्यानी अकबाल संग दी दा रोम रोम करके तन वाद करदा जेना दी आग्या नाड में नू गुर्पुरवन दे समाग मां ते आप संगत दे दर्शन हो रहे हन एसे इतना तक स्री साब तक स्री हरमंदर जी पटना साब जी दी कमेटी दे परदान जथे दार सरदार अवतार संग जी हित पाई महिंदर संग जी टिलों जिना भी सारे मेंबर सहबान हनूना दाभी मैं ते दिलों तन वाद करदा एस तो लावा सिख पंथले बड़े प्रसिद बदवान ग्यानी रंजीत संग जी गोहरे मसकीन जो अपनी मसाल आप हन पिछले दिना तो गुर्बानी गुरतिहास दी कता सुना रहे है होन भी उना ने तो अड़े दर्शिन करने है ताक्सरी केशकर साब जीदे प्रसिद कता बाच ग्यानी चर्ण जी संग जी एसे तरह दम्दमी टक्साल विच्चो महान विद्या प्रावत की कीती है जिना ने ग्यानी चर्ण जी संग जी जो इत्वे कता कर दे है चंदर पुर्चांदेतों महा पुर्खानल बड़ा लम्मा समा रहे हैं संद बाबा ठाकर संग जी खाल साजी जी सेवा विच एसे तरह सिंग साफ ग्यानी बलदेव संग जी ओभी महा पुर्ख संद बाबा जरनाल संग जी खाल साजी तो उना ने गुर्मदी विद्या पड़ी है और उन्ना महा पुर्खांदी संगत जथे विच रहे ग्यानी पाई सुखदेव सिंग जी जो तक साव जी दे पन प्यारें विचो हन उन अने संत बाबा करतार सिंग जी खालसा जी दे गडवाई रहके सिवामान बाहियां ए तक साव जी दे उत्ते दम्दमी टकसाल दे महान वद्यार्थियां विच्छों सिंग सहवाना ने विद्या प्राप्त किती है एस जथे बंदीनू सत्गुरा ने बक्षिश देना नवादिया जिन्ने भी तकतां दे अज़ भी जथेदार है सिंग साव ज्यानी हर प्रीश सिंग जी सिरी अकाल तक साव दे जथेदार ओवी दम्दमी टकसाल दे विद्या पड़ी सिंग साव ज्यानी रिकतार सिंग जी हड़ गरंथी सच्छन सिरी हरमंदर साव सिरी अमर सर साव ओ भी संत बाबा करतार संग जी संत बाबा जरनेल संग जी दे विद्यार थी सिंग साब ग्यानी एकबाल संग जी भी दम्दमी टक्साल विच्चों विद्या प्राप्त कीती सिंग साब बाबा कुलवंद संग जी तक स्री हजूर साब दे जते दार मुखेड पडारी ओभी दमदमी टक साल विच्चो आदसम दी अते सारी गुर्बानी दे ग्यान दी गुर्मदे ग्यान दी उन्हा निदात प्राप्त किती है एस जथे बंदी दे उते मारा सचे पाथशा दिने ए महान रहमता किती है जिनने संग सहबान संगता मैं सब दै बहुत बहुत नवाद करदा सारी यां संगतानू सहबान दे अवतार तारन प्रकाश गुर्बुर्वदी लख लख वदाई होवे हो नगर की रतनवी आउन वाले हन संपूर्णता होएगी कल नू सारा दिन दीवान सजण गे रात नू एकवेड के भी मिंटते सद्गुरु दी दे खन पाठां दे अवतार गुर्बुर्वदे पोग परारंब होणगे सारी यां संगताने समय समय हाजरी परने पुल्ला चुकां खिमा करनिया मैं संत बाबा मीर सिंग्धी दिवद्धी वाले संत बाबा पुर्दीव सिंग्धी बोरे वाले संत बाबा बिलजिंदर सिंग्धी राडा साहे संत बाबा गुर्चर्ण सिंग्धी ठटे वाले सारे महापुरुक महंत कर्म जीत सिंग्धी सेवा पंथी अडण शाही सवा देरो परदाने उना दी भी बहुत बड़ी सेवा मैं सब दाई बहुत बहुत तन बहाद सारी संगतां दा तन बहाद पुलना चुकां खिमा करनीया फिर सारी संगतनु सत गुरां देवतार गुर्पुर्वदी लख लख बदाई हो वे जब हम तर्म कर्म मौ आए देव लोग ताव पितास दाए वाहि गुर्वदी का कालसा वाहि गुर्वदी की पते